कि यहां मैं वीने निर्फिक फ्रेंड आपका एक़ बेढ़ फिरशे हमारे चैनल पर श्वागत थेए तो फ्रेंड बढ़ी खबर निकल के आ रहे जैसा एक मैं आपको पहले भी बता चुका था तो फ्रेंड व फानली हो चुका है तो friends government job vacancy stop जी हाँ friends नई भरतियों पर रोक लग चुका है यानि सभी भरतियों पर रोक लग चुका है जो लोग भरती हो चुके वह मतब लगी यह भरती हुआ ही कहा है कहां कोई vacancy भी ते central government की बात करें लेकिन सभी भरतियों पर लगी रोक तो अब लेकपाल एक्जाम कब होगा group D और NTPC कब होगा तो friends यह बहुत बड़ा सवाल बन जाता है क्योंकि यही तीनों मेरे ने बहुत important vacancies दिख रहे हैं लेकपाल एक्जाम जो है UP वालों के लिए है group D और NTPC पूरे इं क्या region erection है या फिर Omicron है या कहां से खबर आ रही है कहां से मैं बात बोल रहा हूं तो friends अगर आप लोग लगतार न्यूज से अपडिट रहते हैं तो आपको यह बात मालूम होगा Omicron तो डेली बढ़ी रहा है वो तो एक अलग issue है ठीक है लेकिन अभी क्या है आज पांच राजियों में चुनाओ का घोश्टा हो गया है तो देख लेते हैं पहले कौन कौन से राजिये हैं यह देखिए विधान सभा चुनाओ 2022 690 सीटों पर मदान से नतीजों तक सब 28 दिन में ठीक है उत्तर प्रदेश में साथ चरड़ों में चुनाओ होने वाले हैं जो 10 फररी पंजाब में 14 फररी को वैलेन्टाइन सडिय के दिन जहां 70 सीट है 36 डिन 5 राजियों में चुनाओ स्टार्ट हो गए है यांदि के इन 5 राजियों में अब आदर्स आचारश भू हो गया है जाँ आठ तारिक तक जो है आदस आचार सहीता लागू हो जाएगा उससे पहले लेखपाल का विग्यापन जरूर आ जाएगा ये बात आपको मालूम होगा और मैं तो आपको पहले ही बता दिया था कि लेखपाल का विग्यापन जो है पांस तारिका ऑनलाइन खतम होने के बाद ही सिधा साधा egzampal आपका है बिहार चुना अभी कितना दो साल वा सयद बिहार चुना हुए आप वहाँ पर देखे हूँए वहाँ पर जितनी वेकंस्ने एक्जाम से सब को पोस्ट पॉन कर दिया गया था election के वज़र से जितने वहाँ state government के इक्जाम से सब को postpone कर दिया गया, कोई exam नहीं हो, तो रोग दिया गया, कहने को तो कहा जाता है, कि आदस अचरसहिता का मतलब होता है, कि नए विज्यापन नहीं निकाले जाएंगे, लेकिन reality क्या होता है, जितने government implies होते हैं, चाए teacher हो, चाए clerk हो, चाए कोई भी हो, सब को चुनाव duty मे लगा दिया जाता है, इसलिए कहीं भी state में कोई भी vacancy का कोई भी exam नहीं हो पाता है, कोई भी process आगे नहीं बढ़ पाता है, सब लोग क्यों election में ही लगे रह जाते हैं, तो यह तो बात हुई, अभी state government की, थोड़ा center government की बात कर लेते हैं, यानि anti-pc और group d वालों के लिए कि इनका क्या होगा, इनका इस state से क्या मतलब है, तो friends आपको बालो भाई यह चुनावा पांच राजियों में होने जा रहे हैं, ठीक है, इन पांच राजियों में आपको मतलब की क्या है, centers वेगरा नहीं मिल पाएंगे, इन पांच राजियों में मतलब की exams नहीं हो पाएं जो वाइरल उसलेटिट नहीं है, सुबह से ही मुझे कमेंट आ रहे थे, आज मैं शाम को जब एक्जाम देकर आया हूँ, जब मैं यूटूब ओपन किया हूँ, इतने सारे नूटिफिकेशन आया हुए थे, इतने सारे कमेंट आया हुए थे, एक ही चाहिज के एक लिंक अगर बता हूँ, यह फेक है, तो क्यों फेक है, कहां से फेक है, मेरा यही काम नहीं रहे है, कुछ आप लोग भी ध्यान दो, कुछ आप लोग भी करो, ठीक है, और ऐसे एक वली इंटिफिक वीडियो ने, इसमें जादा चर्चा नहीं करेंगे, जो इंपोर्टन अप्डे आपको लगतार देते रहेंगे, लिए अभी किया है, थोड़ा सा बीजी चल रहे है, तो फ्रेंड्स यहां पर हम बात करें, गुरूप डियो और एंटिफिक वीडियो नहीं रहेंगे, तो आपका एक्जाम होना मुस्किल हो जाएगा, क्योंकि किसी भी एक्जाम में पूल लेक्पाल एक्जाम को लेकर के लेक्पाल एक्जाम कब होगा, तो फ्रेंड्स मैं तो आपको बताया थे लेकपाल एक्जाम में लेकपाल नहीं महज एक लॉली पॉप है, आपको मालूम होगा कि पैट में 17,99,052 लोग अपलाई किये थे, ठीक है, 17,99,52 लोग यानि अठार लाख लोग तो यहां पर क्या किया गया है, जैसा कि मैं सुरू से बता रहा था कि सबको एक्जाम देने का मौका नहीं मिलेगा, सबसे फॉर्म भरवाया जाएगा, सबसे फीस लिया जाएगा, तो 25-25 रुपया सबसे लिया जा रहा है, ऑनलाइन आवे दन प्रिक्र अब हम एक्जाम दे पाएंगे, अब हम लेकपाल बन जाएंगे, यह हो जाएगा, वो हो जाएगा, लेकिन मैं क्या बोले था, कि इलेक्षन के बार एक्जाम कराया जाएगा, और 90-50 परशन लोगों को बाहर कर दियाएगा, क्योंकि 15 रुपया बुलाया जाना है, ठीक है, सॉरी 85 परसेंट नहीं बोल सकते हैं, बहुँ जादा बोल दिया, परसेंट अगुना में डिफरेंस हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या है, यह मतलब कि जैसे कि 8000 वैकेंसी है, और 17 लाक लोग है, लगए 850 ठीक है, तो यानि कि कह सकते हैं कि यहाँ पर 20 गुना कितने हो हैं, तो आप अंदाजा लगा लिए, मैं सही बोल रहा था, यानि कि केवल 15 परसेंट को बलाया जाएगा, 20 परसेंट तो वही चीज़ है, यह 15 से भी कम बलाएंगे, यानि कि लगभग लगभग, डिर लाक मैक्सिमम कह सकते हैं, यानि कि बाकी लोग कहां जाएंगे, उनका कोई मौका नहीं मिलने वाला है, इसलिए इसका एक्जाम भी है, अभी नहीं होने वाला है, मैं बताया था, चल चला, मतलब आयोग में 27 फरड़िक होगा, लेकि 27 फरड़िक होना मुस्किल दिख रहा है, कहीं से भी चांस मुझे नहीं दिख रहा है, कि इलेक्शन उस देट रोक लग चुका है, ना कि केवल भरतियों पर ही रोक लगा है, तो अभी आप लोग क्या करें, केवल अपने पढ़ाई पर फोकस करें, इलेक्शन में अगर पार्टिपेट करना चाते हैं, वोड़ दें, बहुस दो लिए वोट नहीं देना चाहते हैं, क्योंकि कोई भी न फोकस करना प्रिपरेशन करें, अधर वाईस करना चाहते हैं, पहले इसे पहले बता चुका आपका लेक्शन में अगस्ति नहीं होने वाला है, आप लोग अभी भी आहीं मान के चले अगस्त क्या सबसी, आपका लेक्षाम हो पाएगा, इससे पहले कोई चांस नहीं दिख है और cutoff का बहुत बड़ा जटका लोगों को लगने वाला है ठीक है हो सकते है वेकनसी court में बिचले अभी चल रहा है कि वेकनसी court में जा सकती है इसलिए government ऐसा की है तो अभी बस इतना ही update है friends कि अभी सभी